नमस्ते भाई बैरों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है अमित के साथ योग पर चलिए आज हम लोग करेंगे जो आपके स्वापन दोस्त को दूर करेगा यह जो पांच आसन जो हम लोग करेंगे तो इन आसन को आप सुबा और साम कर सकते हैं त्यान रखें कि आपका पे की उपर रखें और थोड़ी देर आग बंद करके सांस प्रिश्वास की हर दिखान दें और थोड़ी देर देखें कि आपके मनमें विचार आ रहे हैं उनको थोड़ी देर दूर जाने दें, और अपने मन को आपकी सांस प्रिस्वांस की क्रिया की उपर लेके जाएं जब भी बिचार आपके दिमाग में आते हैं उनको आने दें और आप अपने मन को अपने सांस प्रिस्वांस की क्रिया की उपर लेके जाएं ऐसा आप दो मिनिट से पांच मिनिट तक कि दोहरा सकते हैं उसके बाद आपके हाथों को आप अपने नाभी के पास लेके जाएं तो दौनों हाथ की मुठी आपके नाभी के बाजू में है सांस बारें और जैसे आप सांस छोड़ते हैं आगे के ओड़ जुकें हाथ से आपको आपके लोर एब्डुमिन में मसाज मिलेगा देखें कि अगर आपका माथा पूरी तरिके से जमीन पर जा सकता हो तो जमीन पर माथे को रखें और रेस्ट करें तरिके से एक मिनुट तक इस आसन को आप रोप सकते हैं कि सांस भर के बापिस आएं अपने हाथों को आप बगल में रखें ऐसे सांस भरें सांस छोलती हुए एक बार और अपने माथे को जमीन से लगाएं उसके बाद आपके हाथों को ऐसे आप अपने पैर के पंजों के पास रखें और आपकी कोहनियों को ऐसे रेस्ट होने दें इसके बाद धीरे से बैठ जाएं और अपने पैरों को साथ साथ मिलाएं हाथों से पैरों को पकड़ें आपके चाती को ऊपर की और लेके जाएं और फिर नी को गुटनों को शेक करें ठीरे से स्टॉप करें अपके गटों को ऐसे दो इंगलियों से पकने रख किक या को हाथ करें को अपके पैरों से जंगा ने लगाएं जाती को फार थाएं और शौर्ड़तिभें आगे के और जुकें देखें कि आपके जो हिप्स है वो जमीन पर ही रहें आपकी छाती सीधी रहना चाहिए क्रिस्टाश भर के बापिस आए और पंजों की बल बैठ जाएं आपके पैर करीवन हिप के बराबर खुले हों फिर अपने हातों को आप ऐसे नमस्कारासन में लेके आएं आपकी सीने को उपर के और लेके जाएं बैक को सीधी रखें आखों को बंद रखें और आपकी मन को सांस प्रिस्वांस की क्रिया की उपर लेके जाएं एक बार और दोहनाएं जब भी आपके मन में विचार आते हैं उनको आनेते हैं और आप अपने मन को सांस प्रिस्वांस की क्रिया की उपर लेके जाएं 30 सकंड से 1 मिनिट तक कर सकते हैं उसके बाद धीरे से सुखासन में बैठ जाएं और अगर आप चाहें तो ध्यान आसन में बैठ सकते हैं एक मिनिट से 5 मिनिट तक और एक बार और दोहराने की कोसिस करें जब भी आपकी मन में बिचार आते हैं अब अपनी मन को सांस प्रिस्वांस की क्रिया की उपर लेके जाएं और विचारों को ज्यादा एनर्जी ना दें आपको केवल अपने सांस प्रिस्वांस की क्रिया को देखना है उसके बाद जब भी रेड़ी हों अपने दोनों हाथों को रब करें आपके फेस की उपर लेके जाएं थोली देल आपके दिमाग को आपके फेस को एनर्जी दें फिर दोनों हाथों को साथ साथ मिलाकर नमस्कार आशन में धन्यवाद दें धीरे से अपनी आखों को खूल दें नमस्कार ये पांच आशन जो है वह आपको बहुत यूपयोगी होंगे आपके स्वापन दोस के लिए तो कम से कम एक महने तक प्रैक्टिस करें गुरुष के बाद मुझे बताएं बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे अमित के साथ योग पर जोइन किया और आसा है कि आपसे फिर मुलाकात होगी नमस्कार